चेहरा बहुत ज़्यादा डल दिख रहा है, कालापन बहुत ज़्यादा दिख रहा है, विंटर्स में स्किन के ऊपर एकदम झाइयाँ झुर्रियाँ बहुत ज़्यादा बन के आ रही हैं, तो आज इस दही के फेशियल को ट्राई करके देखो। तीन स्टेप का फेशियल है, झाइयों और झुर्रियों से तो छुटकारा दिलाएगा ही, फाइन लाइन्स रिंकल्स को भी हटा के आपके चेहरे के ऊपर लाएगा एक गजब की चमक, चेहरे की डलनेस हटाएगा, कालापन हटाएगा और स्किन के ऊपर इतना बढ़िया वाला ग्लो लाएगा कि आप पार्लर के हजारों रुपए भूल जाएंगे। लास्ट में क्रीम शेयर करूंगी जो आपके आंखों की पफीनेस के ऊपर और डार्क सर्कल के ऊपर काम करेगी। दही का फेशियल है, दही हर घर में बहुत आसानी से पाया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी।
हेलो जी, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग अपना खूब सारा ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दही के साथ किस प्रकार से आप घर पर फेशियल कर सकते हैं। इसको करना जितना इजी है, इसको बनाना जितना इजी है, उससे डबल इसका रिजल्ट आपको मिलता है। बस आपको करना क्या है, जिस तरीके से बता रही हूँ उसी तरीके से कर लेंगे तो आपको इसके रिजल्ट जो है डबल से ट्रिपल भी मिल सकते हैं। जितना मेरी स्किन के ऊपर आपको ग्लो दिखेगा उससे ज्यादा भी आपको मिल सकता है। बस तरीका आपको सेम रखना होगा, चीजें आपको सेम डालनी होंगी। अगर इनमें से कोई चीज आपको सूट नहीं करती है तो उसको आप स्किप कर सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं उसकी जगह पे हम क्या दूसरी चीज ले सकते हैं, मैं आपको कमेंट में बता दूंगी। आपको क्या करना है, जैसा जैसा बता रही हूँ वैसा वैसा कर लीजिएगा। इसको मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है। दही मेन इंग्रेडिएंट है, उसके अलावा जो चीजें इसमें डाल रहे हैं वो आपके डार्क स्पॉट्स के ऊपर काम करेगी, आपकी स्किन के ऊपर एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन करेगी। अगर चेहरे के ऊपर झाइयां और रिंकल्स बहुत ज्यादा हैं तो आपकी इस प्रॉब्लम से भी आपको दही किस प्रकार से निजात दिला सकता है, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आप क्या करना है, सब्सक्राइब के बटन को दबाना है ताकि आप मेरी इस फैमिली का हिस्सा हो सके। बेल आइकॉन को दबाना है ताकि आगे की जितनी भी मेरी वीडियोस हैं आपके पास तुरंत पहुंचा। और
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, आपको लेना है घर का जमा हुआ गाढ़ा वाला दही। अगर आपके पास घर का जमा हुआ गाढ़ा दही नहीं है तो आप मार्केट वाला भी ले सकते हैं, लेकिन उसको आप छलनी पे रख के थोड़ा सा छान लीजिएगा, उसका जो पानी होगा वो जो एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा। ठीक है, तो आप पहले ये कटोरी में चार से पाँच चम्मच लेके आराम से लेके बैठ जाइए, क्योंकि ये हम तीन स्टेप में करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें अपने चेहरे को क्लीन करना है। मैं अपना चेहरा पहले से धो के बैठी हुई हूँ, तो मैं अभी दही के साथ में सीधा अपने चेहरे को क्लीन करूँगी। इससे क्या होगा, दही हमारे चेहरे पर लगाने से क्या होता है कि दही हमारे चेहरे की जितनी भी जमी हुई मैल होती है उन सबको अच्छे से हटा देता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्किन के ऊपर खुरदुरापन लग रहा है या आपको लग रहा है कि चेहरे के ऊपर बहुत ज़्यादा कालापन है, तो दही को अगर आप अपने चेहरे पर रेगुलर भी लगाते हैं तो आपके चेहरे को मुलायम बनाता है, सॉफ्ट बनाता है और आपके चेहरे के कलर को भी इनहेंस करता है, मतलब बढ़ाता है, कलर को फेयर करता है।
चेहरे के ऊपर जमी हुई गंदगी को हटाता है, डीप क्लीन करता है। तो आपको क्या करना है, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ ऐसे ही आपको करना है। दो मिनट की बढ़िया सी मसाज दे दीजिए। दही आप किसी भी उम्र के लोगों को लगा सकते हैं, ये आदमी औरत कोई भी दही लगा सकता है। मैं तो ये बोलूँगी कि आदमी लोगों को दही अपने चेहरे के ऊपर लगाने की, अपने शरीर पे लगाने की ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि वो लोग का काम होता है बाहर आना जाना और उनके चेहरे पर, शरीर पर बहुत ज़्यादा गंदगी या मैल, धूल, पॉल्यूशन आराम से बैठता है। इसको आप पूरे शरीर पर भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको हाथों पे लगा के दिखाया। तो इसका मतलब यही था कि दही आप अपने पूरे शरीर पर लगा सकते हैं। अब आपको क्या करना है, गीले टॉवल की हेल्प से आपको इसको पोंछना है। जब आप मसाज करेंगे तो दही जब आप लगाते हैं उस वक्त वो उसका कलर होता है एकदम सफ़ेद, लेकिन जब आप दो से तीन मिनट की मसाज करते हैं तो उसका कलर हल्का सा डार्क हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें गंदगी हमारे पूरे फेस की आ जाती है और वो अच्छे से आपकी स्किन के अंदर ऑब्जर्व कर जाता है, चले जाता है। उसके बाद में आपको चेहरे के ऊपर सफ़ेदपन ना दिखाई देके हल्का सा ब्राउन कलर दिखता है जब आप दही के साथ में मसाज कर रहे होते हैं। जब आप पोंछते हैं तो आपको पहले ही स्टेप में अपना चेहरा बहुत बढ़िया से साफ सुथरा लगने लगता है। अब हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे स्टेप की तरफ, जहां पर हमने लेना है दो चम्मच दही। उसी कटोरी में ही आपको लेना है जिस कटोरी में पहले आपने दही लिया था, और उसमें अब आपको मिलाना है एक चम्मच चावल का आटा। दोस्तों मैं आपको ऑप्शन बता देती हूँ, अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पर कॉफ़ी भी ले सकते हैं। अगर आपके पास कॉफ़ी नहीं है तो आप मसूर दाल का दरदरा वाला जो हिस्सा होता है वो लीजिएगा। मेरे व्लॉग चैनल के ऊपर आप जाके देखेंगे, मैंने बताया है कि मसूर दाल का पाउडर किस तरह से बनाना है, ठीक है। अभी मैंने चावल और दही को अच्छे से मिक्स कर लिया और तुरंत ही इसको आपको लगाना है, इसको रखना नहीं है। अगर आपको बहुत दिन हो गए चेहरे पर आपने स्क्रब नहीं किया है तो आपके चेहरे के ऊपर खुरदुरापन बहुत ज़्यादा होगा। चावल आपके चेहरे को ब्राइट भी करता है, वाइट भी करता है, आपके चेहरे के एजिंग के ऊपर भी काम करता है। अगर चेहरे पर झाइयाँ झुर्रियाँ बहुत ज़्यादा आ रही हैं तो चावल का आटा, चावल का पानी, पका हुआ चावल, चावल के बहुत सारे वीडियोस मैंने डी I wise अपने चैनल पर बना के डाले हुए हैं, आप जाके देख सकते हैं। ये आपके बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है, आपकी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। पाउडर में हो चाहे पका हुआ चावल हो, ये आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आपको क्या करना है, दो से तीन मिनट की बढ़िया वाली अपनी मसाज देनी है। नाक के आसपास, मुंह के आसपास, होठों के ऊपर भी आपको अच्छे से मसाज देनी है। चावल क्या करता है, चावल आपकी स्किन के ऊपर जमी हुई डेड स्किन जो होती है ना, इकट्ठी हो जाती है, जो खुरदुरी लगती है, वही आपकी डेड स्किन होती है। इसको आपको बहुत आसानी से हटा देता है। कॉफ़ी भी सेम काम करता है। पॉलिशिंग बहुत अच्छी होती है चावल के आटे से, तो आप चावल के आटे को मसाज कर सकते हैं दो से हफ्ते में दो से तीन बार बहुत आसानी से। इसकी मसाज जब आप कर रहे होते हैं तो आपको अपना चेहरा हल्का सा गर्म भी लगने लगेगा, क्योंकि अंदर जो हमारा ब्लड ब्लड है वो अभी जो हमारा खून होता है ब्लड सर्कुलेशन से वो हीट दे देता है, जिसकी वजह से हमारे चेहरे के ऊपर बहुत बढ़िया से ग्लो आ जाता है। और जब हम अपने चेहरे पर मसाज करते हैं और स्क्रब करते हैं तो जो हमारे पोर्स होते हैं चेहरे के वो खुल जाते हैं और उसमें जमी हुई गंदगी, मैल, पॉल्यूशन सब हट जाता है।
अगर आपके चेहरे के ऊपर वाइट हेड ब्लैक हेड बहुत ज़्यादा है तो आपको स्क्रब अपने चेहरे पर रेगुलर करना चाहिए, मतलब हफ्ते में 3 बार तो कम से कम करना चाहिए। अब उसके बाद आपको गीले टावल की हेल्प से ही पोंछना है। मैंने वही टावल अपने पास यूज़ कर रही हूँ और सिर्फ एक बॉयल पानी के साथ में मैंने एक कटोरा पानी अपने पास रखा है, उसी से ही मैं पूरे अपने इस फेशियल को यूज़ करने वाली हूँ। पानी ज़्यादा यूज़ नहीं करना है दोस्तों, वेस्ट नहीं करना है, ठीक है जी। तो आपको तीनों स्टेप इसी में ही आराम से धुल जाएगा आपका फेस, गीले टावल से आप पोंछेंगे तो, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें फिर से खाली बाउल लेना है। अब हम दूसरा बाउल लेंगे, वो सेम बाउल में आपको नहीं बनाना है क्योंकि उसमें चावल का आटा है। तो आपको क्या करना है, अलग बाउल लीजिए और ये जो मैं पाउडर आपको दिखा रही हूँ ये फ्लेक्स सीड का पाउडर है। इसका मैंने वीडियो 3 से 4 दिन पहले वीडियो मैंने बना के डाला है फ्लेक्स सीड का, आप जाके उसको चेकआउट कर सकते हो और ऊपर आई बटन पे भी दे रही हूँ और स्क्रीन के ऊपर भी आपको दिख रहा होगा। तो आपको क्या करना है, इसका पाउडर आपको 2 चम्मच लेना है। ये क्या करेगा, ये एंटी एजिंग से भरपूर होता है। अगर आपके चेहरे के ऊपर बुढ़ापा बहुत ज़्यादा है या आपको दिख रहा है कि चेहरे के ऊपर झाइयाँ बहुत ज़्यादा बन रही हैं, स्किन लूज हो रही है, तो आपको फ्लेक्सीड का जेल चाहे फ्लेक्सीड का पाउडर अपने चेहरे पर ज़रूर लगाना चाहिए। अब ये जो बचा हुआ दही है, जैसे कि मैंने शुरू में ही कहा था 4 से 5 चम्मच आप दही निकाल के रख लीजिए अपने लिए। तो ये लास्ट का दही बचा है जो कि मैं इसमें डाल रही हूँ। अगर आपको लगता है कि दही थोड़ा कम पड़ गया है तो आप थोड़ा दही और ले सकते हैं, अगर दही नहीं है तो इसमें रोज़ वाटर भी आप मिक्स कर सकते हैं, ठीक है जी। तो हमने क्या करना है, दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। देखिए बहुत कम सामान में हमारे चेहरे के ऊपर बहुत अच्छा वाला एक ग्लो आ सकता है। अगर आप अपने किचन की तरफ जाएं तो आपको रेमेडीज़ किचन में ही दिख जाएंगी बहुत सारी, जो आपके चेहरे को ब्राइटन अप करेंगी, चेहरे के ऊपर एक एक्स्ट्रा ग्लो देंगी, ठीक है जी। पार्लर में जाके इतने पैसे खर्च करने से ज़्यादा अच्छा होता है अगर हम हमारे घर के DIYs कर लें, घर की होम रेमेडीज़ कर लें। मैं ये कभी नहीं कहती हूँ कि आप बाहर का सामान खरीदिए मत, ऐसी बात नहीं है। बाहर के भी सामान बहुत अच्छे होते हैं और आजकल के टाइम पे आप उनको निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं, आपको लेना ही पड़ेगा। लेकिन आपको क्या करना होता है, अपने चेहरे के अकॉर्डिंग लेना है। अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा तेलीय है, ऑयली है, तो आपको जेल बेस्ड चीज़ें अपने चेहरे पर लगानी चाहिए। ये पैक लगाते वक्त आपको ध्यान देना है कि आँखों के आसपास आपको ज़रूर लगाना है। अगर आपकी आंखों के नीचे आई बैग्स बनते हैं, जो फुलावट आ जाती है आंखों के नीचे, फूल जाती है आंखें, तो आपको अपनी आंखों के नीचे इसको ज़रूर लगाना है। आंखों के ऊपर, पलकों के ऊपर भी ज़रूर लगाइए। लगाने के बाद में मसाज की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपका दिल है तो आप मसाज कर सकते हैं। 15 से 20 मिनट तक आपको इसको कम से कम रखना है, इससे ज़्यादा रख लें तो और अच्छा है। 15 से 20 मिनट कम से कम रखिए। उसके बाद में मैं जैसे चम्मच से हटा रही हूँ तो पानी भी एक तो बचेगा हमारा, ठीक है, यूज़ नहीं आएगा ज़्यादा। और हमारे चेहरे के ऊपर मैं आपको ग्लो भी दिखा रही हूँ कि देखिए चम्मच से हटाने के बाद जो मेरी स्किन निकल गई है, कैसे एकदम अंडे के जैसी स्किन दिख रही है, नया नया जैसा स्किन हो जाता है ना, बस वही आपको इसमें मिल जाएगा।
तो रेमेडी इतनी पावरफुल है, इतनी ज़्यादा यूज़फुल है कि आप इसको किए बिना नहीं रहेंगे। एक बार इसको ट्राई ज़रूर करिए। उसके बाद में चम्मच से पोंछ जब हमने पूरा हटा लिया तो उसके बाद गीले टावल के साथ, वही टावल है जो मैं यूज़ कर रही हूँ, वही पानी मैं यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद में आप जाके अपने फेस को अच्छे से वॉश कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जाइए फेस को वॉश करिए और अपने चेहरे के ऊपर आए हुए इस ग्लो को इंजॉय करिए, क्योंकि ये ऐसा ग्लो है जिसमें ना हींग लगी है ना फिट करिए और रंग भी आया है। चोखा वाली बात है कि बिल्कुल भी पैसे खर्च नहीं हुए, मुश्किल से पाँच से दस रुपये आपके लगे हैं और आपके हज़ारों रुपए का जो बोटॉक्स ट्रीटमेंट है आपने घर पर बहुत आसानी से बना लिया है। आप मेरी स्किन देख सकते हैं। अब मैं लास्ट में आपको दिखा रही हूँ एक क्रीम जो ऑलरेडी मैंने बनाई हुई है। इसको आपको कब लगाना है? इसको आपको रात को सोने से पहले लगाना है, ठीक है जी। ये क्रीम चैनल के ऊपर अपलोडेड है। ये ऐसी क्रीम है जो आपके फाइन लाइन्स रिंकल के ऊपर काम करेगी। एलोवेरा की क्रीम है। अगर आपकी स्किन, अगर जैसे विंटर्स में अभी चल रहा है सीन, तो आप इसमें थोड़ा सा ऑयल भी मिक्स कर सकते हैं। मैंने नॉर्मल जर्नल इन जनरल लगाने के लिए क्रीम बनाई है, इसमें कोई ऑयल नहीं मैंने यूज़ किया है। लेकिन अगर आपकी स्किन ड्राई है बहुत ज़्यादा तो आप इसमें olive oil नहीं तो आलमंड ऑयल नहीं तो सेसमे ऑयल डालकर इस क्रीम को बढ़िया से बना के रोज़ रात को सोने से पहले, बिस्तर पे जाने से पहले आपको इसको लगाना है। आंखों के आसपास ज़रूर लगाना है क्योंकि वहीं पर ही डार्क स्पॉट्स, रिंकल, झुर्रियाँ, झाइयाँ ज़्यादा बनती हैं, स्किन ज़्यादा लूजन अप होती है, ठीक है जी। तो बुढ़ापा अगर ज़्यादा दिख रहा है तो इस क्रीम को ज़रूर बनाइए। ऊपर आई बटन पे आपको ये मिल जाएगी। इसको लगाने के बाद में छोड़ दीजिए, सूख जाएगी, आपको धोना पोछना कुछ नहीं है। इसके बाद में आप सो जाइए। इतना बढ़िया आपको रिजल्ट नेक्स्ट डे मॉर्निंग में देखने को मिलेगा इस क्रीम को लगाने के बाद में भी और इस रेमेडी को करने के बाद में भी। मेरा स्किन इतना ज़्यादा हाइड्रेट लग रहा है।
इसको आपको करना कब है? इसको आपको वीक में एक बार भी अगर करेंगे तो भी चलेगा। अगर आप 40 के ऊपर जा चुके हैं तो आप इसको रोज भी लगा सकते हैं। रोज एक एक वाला मतलब जो फ्लेक्सीड है उसको आप रोज भी लगा सकते हैं। खाली लगा के आप पांच मिनट की मसाज दे दीजिए, उसके बाद हटा दीजिए। ये आपके एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन करेगा, फाइन लाइन्स और रिंकल्स के ऊपर बहुत बढ़िया काम करता है। तो अगर आप 40 के ऊपर जा चुके हैं तो आप दो से तीन बार वीक में कर सकते हैं, ठीक है जी। आ, नहीं तो आप इसको एक हफ्ते में या दस दिन पे एक बार कर लीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। ये स्किन को फेयर करता है, आपकी स्किन के डार्क स्पॉट्स के ऊपर काम करता है, आपके झाइयों के ऊपर काम करता है, पिगमेंट के ऊपर काम करता है। इतना सुपर्ब ये दही का जो फेशियल है ये काम करने वाला है। तो मेरे कहने से एक बार आप इसको ट्राई जरूर करिए। अगर आपको मेरे ऊपर फेथ है, मेरी रेमेडीज के ऊपर फेथ है, और अगर कहीं पर जो नए सब्सक्राइबर आ रहे हैं, जो नई फैमिली के मेंबर जुड़ रहे हैं, उनको एक परसेंट भी अगर डाउट है तो मेरे कहने पर सिर्फ और सिर्फ एक बार इसको ट्राई करके देखो। रिजल्ट नहीं आए तो आप छोड़ दीजिएगा। इवन आप सब्सक्राइब भी मत करिएगा मेरे चैनल को। मैं तो इतनी ज्यादा श्योर हूँ अपने रेमेडीज को लेके, ठीक है जी। तो एक बार मेरे कहने पे इसको ट्राई जरूर कर लीजिएगा। मुश्किल से पांच रुपए खर्च होने वाले हैं, लेकिन आपकी स्किन के ऊपर इसका गजब का रिजल्ट मिलेगा।
महंगे महंगे बोटॉक्स भूल जाओगे आप, ट्रीटमेंट जो कराते हो ना जाके पार्लर्स में या इसकी जगह सब फेल है, मैं इतना भी कह रही हूँ। और एकदम नेचुरल है, बिल्कुल आपको इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं मिलने वाला है। घर की रेमेडी है, इतनी सुपर्ब काम करती है कि आप इसको करने के बाद में रोज करना खुद ही चालू हो जाओगे और अपना आप मुझे आके रिव्यू दोगे इवन कि दीदी हमारे ऊपर इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। बस मैं इतना ही कहना चाहती हूँ, मेरे कहने से एक बार ट्राई करके देखो, अच्छा लगे तो रेगुलर कर लीजिएगा और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। आशा करती हूँ आप इसको करने के बाद में मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करेंगे। व्लॉग चैनल अगर पसंद है तो मेरा जो व्लॉगिंग वीडियोस मैं डाल रही हूँ उनके ऊपर भी जाके अपना थोड़ा प्यार दिखाइए, वहां पर भी आपका सपोर्ट दिखाइए। Rekha Singh Life vlog channel का नाम है, नीचे आपको उसका लिंक मिल जाएगा। Instagram के ऊपर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको फटफट वाली, जैसे होता है ना रील्स के अंदर ही फटाफट रेमेडीज का रिजल्ट चाहिए तो आप रील्स वहां पर जाकर देख सकते हैं, वहां पर भी आईडी सेम है Rekha Singh Life, और Facebook के ऊपर भी मेरी आईडी सेम है Rekha Singh Life, तो आप मुझे वहां पर भी फॉलो कर सकते हैं। सबकी आईडी नीचे मैं दे रही हूँ। जितने भी प्रोडक्ट मैं यूज करती हूँ मेरी रेमेडीज में, सबके लिंक मैं नीचे दे देती हूँ, क्योंकि मैं खुद भी ऑनलाइन ही बाय करती हूँ, तो आप भी वहां से जाके बाय कर सकते हैं। बहुत सस्ते में मिलते हैं, किसी भी ब्रांड का लीजिए, मैं किसी ब्रांड को प्रमोट नहीं करती हूँ, लेकिन यस मैं भी ऑनलाइन चीजें खरीदती हूँ, तो आप वहां से जाके परचेज कर सकते हैं। ठीक है जी, करिए और उसके बाद मुझे अपना रिव्यू जरूर दीजिए। अपना खूब सारा ख्याल रखिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी और बढ़िया सी रेमेडी में जो आपको देने वाली है भरपूर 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 result. Bye bye, take care, see you.